हेलो एवरीवन, मैं अंजलि पांडे आप सभी का agriculture and GK e learning platform पर स्वागत करती हूँ। होप आप सब बहुत अच्छे होंगे, आपकी तैयारी बहुत अच्छे से चल रही होगी। जैसा कि आपने fci manager और Agriculture AG3 post के लिए अप्लाई किया है, तो मैं ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाली है, क्योंकि ये वीडियो आपको एक अपडेट देने वाली है कि कितने नंबर ऑफ फॉर्म्स हर जोन से अप्लाई हुए हैं और क्या आपकी टेंटेटिव एग्जामिनेशन डेट्स हो सकती हैं। अभी तो कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन एग्जामिनेशन डेट्स को लेके है नहीं, बट नियर अबाउट एक्सपेक्टेड है कि आपका एग्जामिनेशन डेट कब होगा। तो आपका कंपटीशन कितना होने वाला है उसकी एनालिसिस आपको उससे पता चल जाएगा कि कितने नंबर ऑफ फॉर्म्स हर जोन में अप्लाई हुए हैं। Okay, so will start the video. Video में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहती हूँ, अगर आपने FCI AG3 post के लिए अप्लाई किया है तो our channel is providing you a complete course जो कि आश्योर करता है कि आपकी जॉब फॉर श्योर हो जाए। अगर आपने हमारे दिए हुए कंटेंट को अच्छी तरह से पढ़ा है तो इससे ज़्यादा आपको अपनी जॉब सिक्योर करने के लिए पढ़ाई करने की कोई ज़रूरत नहीं है। All the question will be coming from our content. तो अगर आपने FCI AG3 technical के लिए अप्लाई किया है तो we have a course जिसमें आपको प्रोवाइड किया जा रहा है complete notes as per the syllabus, यानी FCI AG3 का जो सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग आपको नोट्स प्रोवाइड किए जा रहे हैं। Printable e book, e book upload की जाएगी एप्लीकेशंस पे, जो, जो कि प्रिंटेबल फॉर्म है, आप फर्दर रिवीजन के लिए उसको यूज़ कर सकते हैं। क्वेश्चन बैंक है, फुल लेंथ टेस्ट सीरीज है, यूट्यूब क्लासेस जो की जा रही है उसके भी नोट्स आपको अवेलेबल कराए जाएंगे, यूट्यूब क्लासेस भी अवेलेबल कराई जाएगी, और quality content for the examination जो श्योर शॉर्ट करता है your success in your examination. Okay, तो ये जो कोर्स है वो आपको पड़ता है ओनली 1500 की कॉस्ट पे। So if you want to get this job तो आप इस कोर्स में एनरोल कीजिए, और इस कोर्स को एनरोल करने का जो, अ, लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। And also if you have any further queries, आपके पास कोई और डाउट्स हैं या कोई सवाल आप और पूछना चाहते हैं तो आप हमारा कॉन्टैक्ट नंबर, जो ऑफिशियल कॉन्टैक्ट नंबर है वो भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। ठीक है, तो आप वहाँ पर जाके इस कोर्स में एनरोल कर सकते हैं। अगर आपने FCI AG3, AG3 और मैनेजर पोस्ट दोनों के लिए अप्लाई किया है तो we have a combo course for you, जिसमें दोनों की प्रिपरेशन आपकी हो जाएगी जस्ट इन 2400 रुपीज़, 2400 रुपये में आपकी दोनों कोर्सेज, दोनों पोस्ट के लिए आपकी प्रिपरेशन कराई जाएगी, जिसमें आपको दिया जाएगा study material, question bank, full length test series, YouTube classes and notes, old question paper और इंटरव्यू गाइडेंस भी। ये सारे आपको इस कोर्स में, इस कॉम्बो कोर्स में अवेल कराए जा रहे हैं। तो इस कोर्स को भी, अ, में इनरोल करने का जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। So please do enrol in this course also.
Rest FCI AG three phase one and phase two, maths, reasoning, English and GS, ये जो आपके जो सिलेबस है maths, reasoning, English, technical account, general और डिपोट के लिए, इसकी अगर आपको वीडियो क्लासेस चाहिए तो we have live and recorded video classes, will provide the class notes, class notes भी आपको प्रोवाइड कराई जाएगी। E book based on syllabus, जो सिलेबस है आपका उसके बेस पे आपको ई कंटेंट भी, ई बुक भी प्रोवाइड किया जाएगा। दस फुल लेंथ टेस्ट सीरीज है जिससे आप अपनी प्रिपरेशन को चेक कर सकते हैं, एनालाइज कर सकते हैं। डाउट क्लियरिंग सेशंस भी आप लोगों के लिए अवेल कराया जा रहा है। Is just in the cost of two thousand, दो हज़ार रुपये में आपको F C I A G three phase one and phase two के लिए मैथ्स, रीजनिंग, इंग्लिश और जीएस का बैच अवेल कराया जा रहा है, ठीक है। तो प्लीज इसको भी, इसकी इन सभी कोर्सेज की जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। और आपके फर्दर कोई डाउट्स है तो आप टेलीग्राम चैनल पे भी कंसल्ट कर सकते हैं, इस कॉन्टैक्ट नंबर पे भी कंसल्ट कर सकते हैं। So we'll start with the जो आपका जो अपडेट है, जो कितने फॉर्म अप्लाई हुए, जो मैं जिस वीडियो से हम स्टार्ट करने जा रहे हैं वीडियो को। तो आ, ये देखिए कि ज-, आ, कितने फॉर्म्स अप्लाई हुए हैं नॉर्थ जोन में, ठीक है। अगर हम बात करते हैं असिस्टेंट ग्रेड थ्री जनरल में तो आपका one lakh thirteen thousand seven hundred sixty five forms आपके टोटली अप्लाई किए गए हैं, जिसमें thirty four thousand seven hundred fifty five form S T ने एस, एस सी कैटेगरी से अप्लाई हुए, nine thousand four hundred twenty two forms जो है वो एस टी कैटेगरी से अप्लाई किए गए हैं। Thirty one thousand three hundred seventy one जो फॉर्म्स हैं वो ओबीसी कैटेगरी से अप्लाई किए गए हैं एंड ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से अप्लाई किए हैं form six thousand seven hundred seventy seven. General category से अप्लाई किया है thirty one, thirty one thousand four hundred four forty forms. तो टोटली आपके जनरल में जो फॉर्म्स अप्लाई हुए हैं वो है one lakh thirteen thousand seven hundred sixty five five forms totally assistant grade three general के लिए अप्लाई किए गए हैं, ठीक है, इसके लिए। अब अगर हम अकाउंट्स वाले की अकाउंट्स में देखते हैं, असिस्टेंट ग्रेड थ्री अकाउंट्स में देखते हैं तो एससी कैटेगरी से अप्लाई किया गया है seven thousand eight hundred eighty four forms, ST category से one thousand and three forms apply किए गए हैं, ओबीसी कैटेगरी से eight thousand nine hundred ninety one forms apply किए गए हैं, जनरल कैटेगरी से आपका अप्लाई किया गया है eight thousand seven hundred thirty forms. So total the forms from north region in accounts department is 28,416, यानी कि 28,416 फॉर्म्स अकाउंट डिपार्टमेंट में अप्लाई किया गया है टोटल नॉर्थ जोन के अंदर। अब हम जैसे टेक्निकल की बात करते हैं, Agriculture स्टूडेंट जो मैक्सिमम टेक्निकल में अप्लाई कर रहे हैं, तो उसमें हम देखते हैं कि नॉर्थ जोन में उनको कितना कंपटीशन फेस करना होगा। ठीक है, तो नॉर्थ जोन में जो है एससी कैटेगरी से 11,170 फॉर्म्स अप्लाई किए गए हैं, एसटी कैटेगरी से 1,432 फॉर्म्स अप्लाई किए गए हैं, ओबीसी से 15,063 फॉर्म्स अप्लाई किए गए हैं, ईडब्ल्यूएस से 2,944 फॉर्म्स अप्लाई किए गए हैं और जनरल से अप्लाई किया गया है आपका 10,299 forms. So the whole total is 40,980, around 41,000 forms technical category में नॉर्थ जोन में, सिर्फ नॉर्थ जोन में अराउंड 41,000 फॉर्म्स आपको अप्लाई किए गए हैं। तो the degree of competition you can assume. तो इसीलिए आप अपने प्रिपरेशन को उसी हिसाब से बूस्टअप रखिएगा। Next will talk about the depot. Depot में आपका 91,706 एससी कैटेगरी से फॉर्म्स अप्लाई हुए, 24,257 जो है वो एससी एसटी कैटेगरी से, 88,760 ओबीसी कैटेगरी से, ईडब्ल्यूएस से 19,081 फॉर्म्स अप्लाई किए गए हैं, जनरल कैटेगरी से 54,276 फॉर्म आपके अप्लाई किए गए हैं। तो the whole total is twenty seven two lakh seventy eight thousand and eighty forms. Two lakh सबसे ज़्यादा फॉर्म आप देखेंगे एजे थ्री में सबसे ज़्यादा फॉर्म किसमें अप्लाई हुए हैं, डिपो वाले पोस्ट में। तो डिपो वाले पोस्ट में सबसे ज़्यादा फॉर्म अप्लाई हुए हैं नॉर्थ जोन में। Just in the north zone we have two lakh seventy eight thousand and eighty forms. Okay, switching to the south zone. South zone में अगर हम देखते हैं तो जनरल जनरल वाले कैटेगरी में हम देखते हैं तो उसमें आपका कितना फॉर्म पड़ा है एससी कैटेगरी में। एससी कैटेगरी में फॉर्म पड़ा है आपका fourteen thousand four hundred fifty six, ST category में forty five thousand eight four thousand five hundred eighty forms, OBC category में twenty three thousand one hundred fifty forms, EWS category में आपका ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में पड़ा है आपका two thousand two thousand twenty two forms and general की कैटेगरी में आपका पड़ा है nine thousand seven thousand one nine hundred ten forms. इतने फॉर्म्स आपके साउथ जोन से पड़े हुए हैं इन जनरल। तो टोटली कितने फॉर्म्स आपको यहाँ पे दिखाई देंगे साउथ साउथ रीजन में आपको दिखाई देंगे fifty two thousand one hundred and eighty forms. तो जनरल के जनरल कैटेगरी में आपको 52,180 फॉर्म्स अप्लाई किए गए साउथ जोन से in general category. Okay, next will switch to accounts. Accounts में आपका देखिए कि जो एससी कैटेगरी है उसमें 3220 फॉर्म्स अप्लाई किए अकाउंट्स में, और 1015 फॉर्म्स अप्लाई किए गए हैं एसटी कैटेगरी से, 5100 and, 109 फॉर्म्स अप्लाई किए ओबीसी से एंड 523 फॉर्म ईडब्ल्यूएस से एंड जनरल में one thousand nine hundred twenty eight forms apply किया। The whole total whole total आपका कितना फॉर्म अप्लाई हुआ है अकाउंट डिपार्टमेंट में साउथ जोन में, वो है eleven thousand seven hundred and ninety five forms. ठीक है, अब टेक्निकल में देखते हैं कि अगर हम टेक्निकल में देखते हैं, टेक्निकल में साउथ में हम देखते हैं टेक्निकल टेक्निकल वाले कैटेगरी में कितने लोगों ने फॉर्म अप्लाई किया है। तो अगर हम देखते हैं एससी एससी कैटेगरी का देख रहे हैं तो four four thousand nine four thousand four hundred ninety nine forms SC category ने अप्लाई किया है, one thousand four hundred sixty seven forms जो है एसटी कैटेगरी ने अप्लाई किया है, eleven thousand and forty eight forms OBC category से अप्लाई हुआ है and one thousand one hundred twenty three forms आपके ईडब्ल्यूएस से अप्लाई किया गया है एंड uh, जो जनरल कैटेगरी है उसमें आपके फॉर्म अप्लाई हुए हैं 3107। तो होल टोटल कितने फॉर्म अप्लाई हुए हैं आपके, जो आपका टेक्निकल साउथ जोन में आपका टोटल फॉर्म अप्लाई हुआ है 21,244। अगर हम डिपो की बात करते हैं, डिपो में आपके कितने फॉर्म अप्लाई हुए हैं एससी कैटेगरी से साउथ जोन में nineteen hundred nineteen thousand five hundred and thirteen forms, ST category में four thousand seven thousand four hundred and sixty one forms, OBC category में thirty three thousand nine hundred ninety four forms, EWS category में three thousand five hundred ninety three forms and general category, general या यूआर कैटेगरी में जो है आपका eight thousand one hundred sixty four forms apply किए गए हैं। यानी साउथ जोन में भी डिपो में अगर आप देखते हैं तो maximum number of forms depot में ही अप्लाई हुए हैं as of north zone seven two thousand seven hundred and twenty five. Okay, east east zone में बात करते हैं, ईस्ट जोन में अगर आप देखिए तो ईस्ट ईस्ट जोन में जनरल में अगर आप देखते हैं तो fourteen thousand eight hundred eighty six forms जो है वो एससी कैटेगरी ने अप्लाई किया है, seven thousand four hundred forty form ST category ने अप्लाई किया है, thirteen thousand eight hundred thirty three forms OBC ने अप्लाई किया है, two thousand two hundred eighty three forms EWS ने अप्लाई किया है एंड जनरल कैटेगरी से अप्लाई हुए हैं फॉर्म्स वो हैं sixteen thousand two hundred and fifty three. तो whole total fifty four thousand six hundred and ninety three form ninety five forms जो है वो आपके अप्लाई किए गए हैं जनरल कैटेगरी से। ठीक है, और अकाउंट्स में अगर आप देखते हैं, अकाउंट्स में two thousand two hundred two thousand twenty five forms SC category से अप्लाई हुए हैं, one thousand one hundred and forty two forms ST category से, 2918 फॉर्म्स आपके ओबीसी से, 407 यानी 407 फॉर्म्स जो है वो ई डब्ल्यू एस से अप्लाई किया गया है, जनरल कैटेगरी से अप्लाई किया गया है 2205 फॉर्म्स। यानी होल टोटल अकाउंट्स डिपार्टमेंट में अगर आप देखते हैं तो ईस्ट जोन में आपके फॉर्म्स हैं 8697। टेक्निकल की बात करते हैं तो टेक्निकल में 2117 फॉर्म्स आपके एससी से अप्लाई हुए हैं, एसटी से अप्लाई हुए हैं 856 forms, 4055 forms applied from the OBC category, 745 forms आपके ईडब्ल्यूएस से अप्लाई किए गए हैं एंड 3582 फॉर्म्स आपके जनरल कैटेगरी से अप्लाई किए गए हैं। तो the whole total I am telling you, the whole total in technical category you will see कि 11415 फॉर्म टेक्निकल कैटेगरी में आपका अप्लाई किया गया है फ्रॉम द ईस्ट जोन। ठीक, अगर डिपो की बात करते हैं तो डिपो में देखिए two thousand twenty thousand three hundred three hundred eleven forms आपके एससी कैटेगरी से अप्लाई हुआ है, 7941 forms from the ST category, 19,537 forms from the OBC category, 3,423 from the EWS category and 13,586 from from the general category. तो डिपो वाले में इसमें भी काफ़ी ज़्यादा फॉर्म्स अप्लाई हुए हैं from the east zone also. So you can see कितने फॉर्म्स हैं, 64,798। अब वेस्ट जोन में देख लेते हैं, वेस्ट जोन में कितने फॉर्म्स अप्लाई हुए हैं ये देखिए। वेस्ट जोन में अगर आप जनरल की बात करते हैं तो एससी से अप्लाई हुए हैं 9818 फॉर्म्स, एसटी से अप्लाई हुए हैं 4951 फॉर्म्स, एस ओबीसी से अप्लाई हुए 10103 फॉर्म्स, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से इकोनॉमिकली वीक सेक्शन से आपका अप्लाई हुआ है 1512 फॉर्म्स, जनरल में अप्लाई हुआ है 7451 फॉर्म्स। तो होल टोटल अगर वेस्ट जोन में देखते हैं तो आपका three thirty three thousand eight hundred thirty five forms आपके जनरल के लिए ए जी थ्री जनरल के लिए अप्लाई किए गए हैं। अकाउंट्स सेक्शन में बात करते हैं, अकाउंट सेक्शन में अगर हम देखते हैं तो एससी कैटेगरी में 2227 फॉर्म्स अप्लाई किए गए हैं, एसटी कैटेगरी में 1895 फॉर्म्स अप्लाई किए गए हैं, ओबीसी कैटेगरी में 3471 फॉर्म्स अप्लाई किए गए हैं और ईडब्ल्यूएस में 542 फॉर्म्स अप्लाई किए गए हैं। जनरल कैटेगरी या फिर यूआर कैटेगरी से 2408 फॉर्म्स अप्लाई किए गए हैं। तो होल टोटल अकाउंट्स में वेस्ट जोन में आपका फॉर्म अप्लाई हुआ है one ten thousand five hundred forty three forms. Technical की बात करते हैं, टेक्निकल में आप देखेंगे कि जो एससी कैटेगरी है 4842 forms, ST category 3814 forms, OBC category 11081 forms and EWS eighteen 1823 forms. General category में अगर देखते हैं तो 3966 फॉर्म्स, यानी whole total technical in the west zone if you see it's 25,526 form east zone से टेक्निकल कैटेगरी में अप्लाई किए गए हैं। अगर डिपो की बात करते हैं, डिपो में अगर आप देखते हैं, डिपो में देखिए एससी कैटेगरी से 19,094, uh, 94 फॉर्म्स एससी कैटेगरी से, thirteen thousand two hundred forty eight forms ST category से, 22,191 फॉर्म्स ओबीसी कैटेगरी से, 3,675 फॉर्म्स ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से और जनरल कैटेगरी से आपके अप्लाई किए गए 10,376 फॉर्म्स। तो होल टोटल आपकी जो डिपो पोस्ट है उस डिपो पोस्ट में जो वेस्ट जोन में आप देखेंगे तो 68,584 फॉर्म्स अप्लाई किए गए हैं। ठीक है, तो होल टोटल अगर वेस्ट जोन में देखिए तो कितने फॉर्म्स अप्लाई दिखाई देंगे आपको, एक लाख one lakh forty four thousand one hundred and forty two. अब नॉर्थ ईस्ट जोन में अगर बात करते हैं तो नॉर्थ ईस्ट जोन में आप ध्यान दीजिए कि एग्रीकल एजी थ्री जनरल में अगर हम देखते हैं तो 5,261 forms are applied from SC category, 12,766 forms are applied from the ST category, 7,708 forms applied from OBC, 1,325 forms applied from the EWS category and 5,731 forms are applied from the general category. The whole total forms are three thousand two, thirty-two thousand seven hundred ninety-one, यानी कि जनरल कैटेगरी में 32,791 फॉर्म्स जो हैं आपके अप्लाई हुए हैं। अगर आप अकाउंट्स की बात करते हैं तो देखेंगे कि एससी कैटेगरी में आपको 779 फॉर्म्स अप्लाई हुए हैं, एसटी कैटेगरी में one thousand six hundred, one thousand one hundred sixty two form apply हुए हैं, ओबीसी कैटेगरी में 1,157 फॉर्म्स अप्लाई हुए हैं, ईडब्ल्यूएस में 202 फॉर्म्स अप्लाई हुए हैं एंड जनरल कैटेगरी में 1092 फॉर्म्स अप्लाई हुए हैं। तो अकाउंट्स में टोटल कितने फॉर्म अप्लाई हुए हैं, 4392 फॉर्म्स अप्लाई हुए हैं। ठीक, टेक्निकल की बात करते हैं, टेक्निकल में देखिए नॉर्थ ईस्ट जोन में 593 फॉर्म्स एससी कैटेगरी ने अप्लाई किया है, एसटी कैटेगरी ने fourteen one thousand four hundred forty five forms apply किया है, ओबीसी ने 1278 फॉर्म्स अप्लाई किया है and EWS category, EWS category से 207 फॉर्म अप्लाई किए गए हैं और जनरल कैटेगरी में 812 फॉर्म अप्लाई किए गए हैं। यानी कि जो नॉर्थ ईस्ट जोन में टेक्निकल का जो टेक्निकल पोस्ट में जो फॉर्म अप्लाई हुआ है वो 4335 फॉर्म्स नॉर्थ ईस्ट जोन में अप्लाई किए हैं। डिपो की बात करते हैं, डिपो में नॉर्थ ईस्ट जोन में भी 2441 form from the SC category, 2169 forms from the ST category, 2407 फ्रॉम फॉर्म्स जो आपके अप्लाई हुए हैं वो अप्लाई किए गए हैं ओबीसी कैटेगरी से। 399 फॉर्म्स वो आपके ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से अप्लाई किए गए हैं और 1147 फॉर्म्स डिपो कैटेगरी में इन जनरल अप्लाई किया गया है। तो होल टोटल डिपो कैटेगरी में आपके 8563 फॉर्म्स अप्लाई किए गए हैं। तो द टोटल फॉर्म्स जो आपके अप्लाई किए गए हैं नॉर्थ ईस्ट जोन में वो हैं fifty five fifty five thousand four hundred and five. Okay, तो इस इस रेशियो से आपको अंदाज़ा लग गया होगा कि क्या कंपटीशन का रेंज आपको मिलने वाला है डिफरेंट डिफरेंट जोन्स में। आप अपने जोन के हिसाब से अपना जो प्रिपरेशन है उसको टैली करते रहिएगा। नेक्स्ट हम बात करने जा रहे हैं मैनेजर पोस्ट के लिए। अगर आपने F C I A G two यानी मैनेजर पोस्ट के लिए अप्लाई किया गया है किया है तो उसके भी फॉर्म कितने फॉर्म्स अप्लाई हुए उसकी भी डिटेल्स आपको यहाँ पे मैं डिस्कस करने जा रही हूँ। अगर ईस्ट जोन अगर ईस्ट जोन में आप देखते हैं, देखिए आई जूम वेट, तो अगर आप ईस्ट जोन में देखते हैं तो मैनेजरल पोस्ट जनरल में देखिए तो एससी में six thousand eight hundred and thirty eight form, ST में ज़ीरो, ओबीसी में ज़ीरो फॉर्म्स अप्लाई, ईडब्ल्यूएस में ज़ीरो फॉर्म अप्लाई अप्लाई हुए, जनरल में भी ज़ीरो फॉर्म अप्लाई हुए हैं। तो ईस्ट जोन में टोटल फॉर्म जो है वो six thousand eight hundred and thirty eight forms apply हुए हैं। Manager depot manager depot post के लिए देखिए एससी कैटेगरी से अप्लाई हुआ है nine fifty seven forms, ST category से eight hundred and thirty three forms, OBC से two thousand three hundred and twenty five forms, EWS से टू एटी नाइन फॉर्म्स और जनरल कैटेगरी से two thousand eight hundred and sixty two forms apply किए गए हैं इन मैनेजर डिपो। तो टोटल कितना seven thousand two hundred sixty six forms whole total आपको मिलेंगे इस पोस्ट के अंदर। नेक्स्ट हम बात करते हैं मैनेजर मूवमेंट के अंदर अगर हम देखते हैं तो zero forms are applied from the SC category, 2030 form apply किए गए हैं कितने कहाँ से, एसटी कैटेगरी से, ओबीसी से कोई फॉर्म अप्लाई नहीं किया गया है, ना ही ईडब्ल्यूएस से ना जनरल से। तो कितने टोटल फॉर्म आपको देखने को मिल जाएंगे मैनेजर पोस्ट इन मूवमेंट में, तो दो दो हज़ार तीस फॉर्म आपको इसमें देखने अप्लाई किए गए हैं, ठीक है। ईस्ट जोन की बात हो रही है। मैनेजर इन अकाउंट्स में बात करते हैं तो एससी कैटेगरी से आपको 260 फॉर्म्स यहाँ अप्लाई किए गए हैं, एसटी कैटेगरी से 140 140 फॉर्म अप्लाई किए गए हैं, एक सौ बहत्तर फॉर्म 172 फॉर्म आपके ओबीसी से अप्लाई किए गए हैं एंड ईडब्ल्यूएस से आपके 20 फॉर्म अप्लाई किए हैं। तो टोटल आपके मैनेजर अकाउंट्स के लिए अप्लाई किया गया है वो है 592 यानी 592 फॉर्म्स आपके मैनेजर अकाउंट्स के लिए अप्लाई किए गए। अब मैनेजर अगर टेक्निकल पोस्ट की बात करते हैं तो ईस्ट जोन में 680 from SC, 293 from ST, Nine twenty nine forms from OBC, two twenty forms from EWS और जनरल से 972 फॉर्म्स आपके अप्लाई हुए हैं इन मैनेजर टेक्निकल। तो ईस्ट जोन में आपका टोटल कितना फॉर्म मैनेजर टेक्निकल में uh, देखने को मिलेगा वो है 3094 फॉर्म्स। तो टोटली जो uh, जितने भी अगर पूरे फॉर्म्स को कैलकुलेट करते हैं तो 19,820 फॉर्म्स अप्लाई हुए हैं। अब यही हम नॉर्थ ईस्ट जोन में देख लेते हैं। नॉर्थ ईस्ट जोन में अगर हम देखते हैं तो मैनेजर जनरल जनरल अगर आप देखते हैं तो उसमें 5125 फॉर्म्स एससी कैटेगरी के लिए, 3473 form forms for ST category, 4916 form for OBC, 923 forms for EWS and 5800 forms for general category, यानी total 20,237 forms manager general north east zone में अप्लाई हुआ है। मैनेजर डिपो में अगर देखते हैं तो एससी कैटेगरी से आपका अप्लाई हुआ है 212 फॉर्म्स, एसटी कैटेगरी से अप्लाई हुआ है 323 फॉर्म्स, एसटी ओबीसी कैटेगरी से अप्लाई हुआ है 159 फॉर्म्स, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से अप्लाई हुआ है 40 फॉर्म्स, जनरल कैटेगरी से अप्लाई हुआ है 240 फॉर्म्स यानी 240 forms and total depot manager north east zone में है 974 फॉर्म्स। मैनेजर अकाउंट्स में अगर हम देखते हैं तो एससी कैटेगरी में आपको मिलेंगे 41 फॉर्म्स, एसटी कैटेगरी में आपको 49 फॉर्म्स, ओबीसी कैटेगरी में 59 फॉर्म्स, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में 2 फॉर्म्स एंड जनरल में 63 फॉर्म्स, यानी टोटल 214 फॉर्म्स आपके अकाउंट्स में अप्लाई किए गए हैं फ्रॉम नॉर्थ ईस्ट जोन। मैनेजर टेक्निकल की अगर बात करते हैं नॉर्थ ईस्ट जोन में तो आप देखेंगे 113 फॉर्म्स आपके एससी से अप्लाई हुए हैं, 237 फॉर्म्स आपके एसटी से अप्लाई हुए हैं, 114 फॉर्म्स जो है आपके ओबीसी से, 23 forms from the EWS and two hundred sixteen forms आपके जनरल से अप्लाई हुए हैं in technical north east zone. So the total number of forms जो आपके टेक्निकल कैटेगरी में नॉर्थ ईस्ट जोन में अप्लाई किए गए हैं वो है seven thousand seven hundred and seventy eight forms. Okay, civil अगर मैनेजर सिविल इंजीनियरिंग की बात की जाए तो उसमें हम देखेंगे कि uh, 137 फॉर्म्स जो है वो आपके एससी कैटेगरी में अप्लाई किए गए हैं, 217 फॉर्म्स एसटी कैटेगरी में, 85 forms OBC, 16 form EWS, 172 forms in general. तो whole total you will get 681 forms in civil engineer manager post. Manager Hindi में अगर आप देखते हैं तो आपको 10 फॉर्म्स एससी से, 3 फॉर्म आपको मिल जाएंगे एसटी से और 15 फॉर्म अप्लाई किए गए हैं from OBC, 0 form from EWS और जनरल से आपको 24 फॉर्म्स मिल जाएंगे। 52 फॉर्म्स आपको total manager Hindi north east zone में देखने को मिलेगा।
नॉर्थ जोन की अगर हम बात करते हैं तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मैनेजर जनरल में zero form from SC, zero form from ST और ओबीसी से आपका 5192 फॉर्म्स पड़े हुए हैं। उसके बाद आपका जो ईडब्ल्यूएस है उससे भी ज़ीरो फॉर्म्स है और जनरल कैटेगरी से भी ज़ीरो फॉर्म्स है। तो मैनेजर पोस्ट के लिए आपका जो नॉर्थ जोन में 5192 फॉर्म्स अप्लाई किए गए हैं। डिपो पोस्ट के लिए 11,615 फॉर्म्स अप्लाई किए गए हैं फ्रॉम एससी, 4575 फॉर्म्स अप्लाई किए गए हैं फ्रॉम एसटी, 3349 फॉर्म्स आपके अप्लाई किए गए हैं ओबीसी कैटेगरी से, zero forms from the EWS and zero form from general category. तो टोटल कितने फॉर्म्स अप्लाई हो गए हैं मैनेजर कैटेगरी में नॉर्थ में अगर देखते हैं तो आपका 19,539 फॉर्म्स अप्लाई हुए हैं। और मैनेजर इन मूवमेंट मूवमेंट में अगर देखा जाए तो एससी कैटेगरी से अप्लाई हुआ है 1167 फॉर्म्स। देन सेकंड अगर देखते हैं उसमें देखा जाएगा आपका एसटी कैटेगरी से 2291 फॉर्म्स, ओबीसी से आप देखिए five five hundred seventy seven forms, EWS में अगर देखते हैं तो 1031 फॉर्म्स एंड जनरल में 7894 फॉर्म्स, यानी मूवमेंट में आप आपको देखने को मिल सकता है 10,960 फॉर्म्स आपके मूवमेंट मैनेजर में अप्लाई किए गए हैं। मैनेजर इन अकाउंट्स में अगर देखते हैं तो 198 फॉर्म्स आपके अप्लाई हुए हैं from SC, 152 forms applied from ST category, 430 forms from the OBC, 82 forms from the EWS and 1106 forms from the general category. The whole total कितने फॉर्म्स आपको देखने को मिल सकते हैं? 1968 फॉर्म्स आपको देखने को मिल सकता है मैनेजर इन अकाउंट्स कैटेगरी में, ठीक है। मैनेजर टेक्निकल में अगर आप देखना चाहें तो उसमें आप देखेंगे कि एससी कैटेगरी से नॉर्थ जोन में अप्लाई हुए हैं 2461 फॉर्म्स, एसटी से अप्लाई हुए 818 फॉर्म्स, ओबीसी से अप्लाई हुए हैं 1066 फॉर्म्स, ईडब्ल्यूएस से अप्लाई हुए हैं 3337 फॉर्म्स, जनरल से अप्लाई हुआ 1960 फॉर्म्स। तो टोटल कितने फॉर्म्स आपको टेक्निकल कैटेगरी में दिख जाएंगे मैनेजर पोस्ट के नॉर्थ जोन में? 6642 फॉर्म्स।
नेक्स्ट अगर हम देखते हैं साउथ जोन में, तो साउथ जोन में जनरल जनरल में देखिए, जनरल में आप मैनेजर पोस्ट के लिए अगर आप देखते हैं तो एससी कैटेगरी में आपको देखने को मिल जाएंगे nine five thousand nine hundred and fifty seven forms, ST category में two thousand four hundred and fifty six forms, OBC category से fifteen thousand five hundred and seventy three forms and उसके बाद ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से one thousand three hundred and eighty two forms, general category से six thousand two hundred and ninety two forms, two ninety six thousand nine hundred and twenty nine forms. तो टोटल आप total manager general south zone में आप देखेंगे thirty two thousand two hundred and ninety seven forms आपके अप्लाई हुए हैं। अगर मैनेजर डिपो की बात करते हैं तो उसमें आप देखेंगे six thousand thirty five forms SC category से, zero forms from the ST category, one thousand nine hundred and thirty eight forms from the SC OBC category, zero form from the OBC, EWS and general से भी जीरो फॉर्म अप्लाई हुआ है। तो मैनेजर डिपो के लिए साउथ जोन में seven thousand and nine hundred seventy three forms apply हुए हैं। मैनेजर अकाउंट्स की बात करें तो three hundred seventy eight forms SC category से अप्लाई हुए हैं, one hundred fifteen forms ST category से और रेस्ट बाकी कैटेगरी से कोई फॉर्म अप्लाई नहीं हुआ है। तो मैनेजर अकाउंट्स में आप देख सकते हैं four hundred ninety three forms apply हुए हैं। टेक्निकल की बात करते हैं तो टेक्निकल में देखिए fourteen hundred and eighty eight forms SC से, two hundred and sixty six forms ST से, thirty one thirty one hundred twenty four forms आपके अप्लाई हुए हैं from OBC, two hundred sixty eight forms apply हुए हैं आपके ईडब्ल्यूएस से और जनरल कैटेगरी से आपको अप्लाई हुए हैं one thousand three hundred and seventy eight forms. तो मैनेजर टेक्निकल साउथ जोन में आप देख सकते हैं आपको कितने फॉर्म्स मिलेंगे, six thousand five hundred and twenty four forms. ठीक है, मैनेजर सिविल इंजीनियरिंग में अगर आप देखते हैं आगे नेक्स्ट अगले जोन में, एक सेकंड, वेस्ट जोन में अगर आप देखिए, वेस्ट जोन में चार वेस्ट जोन में चारों डिपार्टमेंट जो जनरल, डिपो, अकाउंट्स और टेक्निकल है, इसमें कितने कितने फॉर्म्स अप्लाई हुए हैं मैं आपको बता रही हूँ। ठीक है, वेस्ट जोन में आपका जो एससी कैटेगरी है उससे अप्लाई हुआ है seven thousand one hundred and eleven forms, ST category है nine hundred and sixty one forms, उसके बाद जो ओबीसी कैटेगरी है one thousand seven hundred and eight forms apply हुए हैं, ईडब्ल्यूएस से अप्लाई हुए हैं थ्री हंड्रेड and forty three forms. उसके बाद नेक्स्ट उसके जो जनरल कैटेगरी है उसमें अगर आप देखेंगे, जनरल या यूआर कैटेगरी जो होती है उसमें आप देखेंगे four thousand and eighty forms apply हुए, यानी कि manager general in west zone you will find fourteen thousand two hundred and three forms यहाँ पे अप्लाई किए गए हैं। डिपो पोस्ट में देखते हैं एससी कैटेगरी में अप्लाई हुआ है one thousand one hundred and forty eight forms, ST category में five hundred ninety three forms, OBC category में two thousand fifty six forms, EWS category में four hundred seventy six forms, general category में two hundred six two 2640 forms and whole total depot category, depot branch में आपको 6913 फॉर्म्स देखे अप्लाई किए गए हैं, ठीक है। मैनेजर अकाउंट्स की अगर बात करें तो एससी कैटेगरी से कोई फॉर्म अप्लाई नहीं हुआ है, 94 फॉर्म अप्लाई हुए हैं। एसटी कैटेगरी से 186 फॉर्म्स आपके ओबीसी कैटेगरी से अप्लाई किए गए हैं, 17 फॉर्म्स आपके ईडब्ल्यूएस से और जनरल से कोई फॉर्म अप्लाई नहीं किया गया है। सो, आपको टोटली कितना फॉर्म, 297 फॉर्म्स आपको टोटल मैनेजर अकाउंट्स में देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। और मैनेजर टेक्निकल की बात करते हैं तो 1065 forms from SC category, 986 forms from ST category, 853 forms from the OBC, 182 forms from the EWS and 858 forms जो है वो जनरल कैटेगरी से अप्लाई हुए हैं। तो टोटली 3944 फॉर्म्स आपके मैनेजर टेक्निकल में अप्लाई किए गए हैं, ठीक है। और रही बात, ये तो आपने अभी देख लिया कि कितने फॉर्म्स किस जोन में आपके एजी थ्री पोस्ट के लिए और मैनेजर पोस्ट के लिए अप्लाई किए गए हैं, तो काफ़ी सारे फॉर्म्स अप्लाई किए गए हैं, ठीक है। तो आप अपने प्रिपरेशन अकॉर्डिंगली ही तैयार रखिएगा। और रही बात की एग्जामिनेशन की, तो अभी ऑफिशियली तो कोई एग्जामिनेशन डेट अनाउंस नहीं हुई है, but tentative tentatively it is expected कि जो आपका FCI manager FCI manager जो पोस्ट है उसका जो एग्ज़ाम हुआ है वो आपका दिसंबर में कंडक्ट हो सकता है एंड FCI AG three का एग्ज़ाम जो है वो जनवरी में कंडक्ट होगा, ओके। तो इसी हिसाब से आप अपनी तैयारी को करते रहिए। अगर आपने मैनेजर का पोस्ट मैनेजर पोस्ट के लिए अप्लाई किया है तो अपने तैयारी को और बूस्टअप कीजिए और स्पीडअप कीजिए कि आपके पास ज़्यादा समय है नहीं, सिर्फ एक डेढ़ महीने आपके हाथ में है। और एजी थ्री के लिए भी सेम सिचुएशन है। सो आप अपने प्रिपरेशन अच्छी तरह से करते रहिए। रेस्ट हमारे पास आप आपके लिए मैनेजर पोस्ट और एजी थ्री पोस्ट दोनों पोस्ट के लिए आपके लिए कोर्सेज अवेलेबल है। तो अपने प्रिपरेशन को अच्छा रखने के लिए आप उस कोर्स में इनरोल कर सकते हैं। Rest thank you and all the best for your preparation. Hope आप सब बहुत अच्छे से अपनी तैयारी कर रहे होंगे। Thank you all.